हेलो दोस्तों, आप सभी का एक नए वीडियो में स्वागत है। और दोस्तों आज हम लोग यूज Of Prepositions के अंतर्गत By और FROM के यूजेस के बारे में जानेंगे। तो आज का वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल है, आप लोग सभी इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। दोस्तों जनरली By का मतलब होता है के द्वारा और FROM का मतलब होता है से, लेकिन अलग-अलग तरीके से भी यूज हो सकता है। तो कैसे हो सकता है, आइए हम लोग एग्जाम्पल के माध्यम से समझते हैं। तो आप लोग सभी इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। आओ और मेरे पास बैठो। तो दोस्तों पास बैठना यानी कि पास के लिए भी By का यूज होता है। तो यहाँ पर लिखेंगे come and sit by me, come and sit by me. मेरा घर नदी के पास है, तो यहाँ पर भी By यूज करेंगे। My house is by the river. आप इस जगह नियर का भी यूज कर सकते हैं और By का भी यूज कर सकते हैं। आप यहाँ पर लिख सकते हैं come and sit near to me. क्या तुम अपना काम कल तक खत्म कर सकते हो? तो यहाँ तक के सेंस में भी By का यूज होता है। जैसे can you finish your work by tomorrow, can you finish your work by tomorrow. और दोस्तों मान लीजिए मंडे तक अपना प्रोजेक्ट जमा करो, तो submit your project by Monday. तो तक के सेंस में By का यूज होता है। यानी कि जब एक समय सीमा दिया हुआ रहे कि इतने दिनों में या इतने दिन तक आपको काम पूरा कर लेना है, तो आप By यूज कर सकते हैं। मैं ट्रेन से जाऊंगा, कार से नहीं। तो जब किसी भी साधन का यूज करते हैं तो हम लोग By का यूज करते हैं। I will go by train, not by car. और दोस्तों एक चीज़ का आप ध्यान रखेंगे कि जब By का यूज करेंगे तो यहाँ पर कोई भी आर्टिकल नहीं लगेगा, ना ही आप ए यूज करेंगे और ना ही the. By train, not by the train या By अ ट्रेन। जब यहाँ पर ए लिख देंगे तो फिर ऑन अ ट्रेन लिखना पड़ेगा या फिर ऑन अ कार लिखना पड़ेगा, तब प्रीपोजिशन चेंज हो जाता है। तुम्हारी घड़ी के अनुसार कितना बजा है? What is the time by your watch. What is the time by your watch. तो यहाँ पर BY यूज होता है, यानी कि आपके घड़ी में कितना बजा है, आपके घड़ी के अनुसार कितना बजा है, तो यहाँ पर यूज करेंगे BY your watch. यह पुस्तक मेरे द्वारा लिखी गई है, यह Passive Voice में है और हम लोग सभी जानते हैं कि Passive Voice में BY यूज होता है। जैसे यह पत्र मेरे द्वारा लिखा गया, this letter was written by me. तो यहाँ पर लिखेंगे दिस बुक, यह प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में है इसलिए हैज़ बीन यूज करेंगे, has been written by me. पेड़ से आम गिरा, तो यानी पेड़ से अलग हो गया, तो जब अलगाव का बोध हो तो FROM यूज करते हैं। तो यहाँ पर लिखेंगे the mango fell from the tree, the mango fell from the tree. वह वर्ग में अनुपस्थित था, तो यहाँ पर में रहने पर भी FROM यूज करना है, क्योंकि English में हमेशा अब्सेंट FROM होता है। He was absent from the class. और दोस्तों आप लोग सभी इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। इस तरीके से मैंने और भी वीडियोस बनाए हैं, तो सभी वीडियोज को ज़रूर देखिएगा। वह बुखार से पीड़ित है, तो यहाँ पर है से पीड़ित है, पीड़ित के लिए सफरिंग यूज करते हैं और हमेशा सफरिंग FROM होता है। He is suffering from fever. वह दर्जन के हिसाब से अंडे बेचता है, तो दर्जन के हिसाब से यहाँ पर हम लोग BY यूज करेंगे, by the dozen. He sells eggs by the dozen. यहाँ पर द लगाना जरूरी होता है। He sells eggs by the dozen. मैं मजदूरों को दिन के हिसाब से भुगतान करता हूँ, तो यहाँ पर भी BY यूज करेंगे। I pay the labourers by the day. मान लीजिए कि घंटे के हिसाब से रहेगा तो BY द आवर का आप यूज कर सकते हैं। I pay the labourers by the day. रोटी आटा से बनाया जाता है, तो यहाँ पर लिखेंगे The bread is made from flour. दोस्तों यहाँ पर मेड FROM यूज करेंगे, यानी कि जब किसी सामान से ऐसा सामान बने जिसे पहचानना मुश्किल हो, यानी बिल्कुल अलग सामान बने, तो FROM यूज करेंगे। जैसे मान लीजिए कि लकड़ी से कुर्सी बनता है तो हम कुर्सी देखकर तुरंत जान जाएंगे कि यह लकड़ी से ही बना है, तब मेड Of यूज करेंगे। और मान लीजिए कि गेहूं से आटा बन जाता है तो गेहूं का जो रंग रूप है वो अलग है और आटा अलग चीज़ है, महीन हो जाता है, पतला हो जाता है, तो वहाँ मेड FROM यूज करेंगे। तो ये थोड़ा सा अंतर है मेड FROM और मेड Of में। उसे काम से आराम की ज़रूरत है, तो यहाँ पर से है, FROM यूज करेंगे। He needs rest from work. He needs rest from work. उसने एक बच्चे को आग से बचाया, तो किस चीज़ से बचाया? आग से, FROM यूज करेंगे। He saved a child from fire. तुम हमेशा ईश्वर की कसम क्यों खाते हो? तो किसी की कसम खाना नाम लेकर BY यूज करना है, तो यहाँ पर लिखेंगे Why do you always swear by the God? Why do you always swear by the God? या तुम हमेशा मेरी कसम क्यों खाते हो? Why do you always swear by me? यहाँ पर BY ऑलमाइटी गॉड भी लिख सकते हैं। गंगा हिमालय से निकलती है, तो किसी ओरिजिन को दिखाने के लिए जहाँ से निकलती है हम FROM यूज करेंगे। The Ganga originates from the Himalaya. The Ganga originates from the Himalaya. गांव शहर से पाँच किलोमीटर दूर है, शहर से यानी कि from the town. The village is five kilometres away from the town. The village is five kilometres away from the town. मैंने उसके थैले से पैसे लिए। I took money from his bag. तो यहाँ पर भी से के लिए FROM यूज करेंगे और टेक आउट रहता तब Of यूज करते, यानी I took money out of his bag. उसने मुझे वहाँ जाने से रोका, तो यहाँ पर भी से के लिए FROM यूज करेंगे। He prevented me from going there. He prevented me from going there, यानी हमेशा प्रिवेंट FROM होता है, किसी भी चीज़ से रोकना। यहाँ पर जो है एक वर्ब यूज होगा आईएनजी फॉर्म के साथ। He prevented me from going there. तुम अपना फ़ोन मुझसे क्यों छिपाते हो? तो यहाँ पर है मुझसे, यानी कि FROM me. Why do you hide, hide means छिपना भी होता है और छिपाना भी होता है। Why do you hide your phone from me. गोली दो इंच से चुक गया। The bullet was missed by two inches. तो यहाँ पर BY यूज करेंगे। उसी प्रकार भारत तीन विकेट से मैच जीत गया। India won the match by three wickets. उम्मीद करता हूं दोस्तों कि आप लोगों को एक एक चीज़ समझ में आ गया होगा। और दोस्तों यूज Of Prepositions हमेशा ही कन्फ्यूजन से भरा रहता है, तो आप जितना प्रैक्टिस करेंगे उतना ही सीखेंगे। आप लोग सभी मेरे चैनल के साथ बने रहिए और दूसरे सभी वीडियोज को जरूर देखिए। और दोस्तों यदि आप एडवांस्ड English सीखना चाहते हैं तो मेरा एक और चैनल है Hindi to English Translation and competitive, उसे भी जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, वहाँ पर भी आपको खास जानकारी मिलती है। All right dear students and friends, thanks for watching, have a great day, enjoy yourself.